हेलो गईज तो आज हम बात करने वाले हैं कि माउस के बारे में आपको एक बहुत अच्छा माउस बताने वाला हूं आप देख सकते हैं कि आर्डी स्पोर्ट्स की तरफ से जी एम 300 माउस यह आपको सिर्फ और सिर्फ फाइव डॉल नाइन में बिखता है इसका पहले भी प्राइज देख सकते हैं यह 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 जार से उपर आता था वन वार नाइन में आता था उसके बाद यह 849 में अंडग गया पिर इसका प्राइज जञदा हो गया अभी तो बहुत कम है इसका प्राइज 599 में है यह जो माउस है यह बिलकुल इसका प्राइज बहुत ज texto और ने डिक्ता है यह आप देख सकते हैं इसका प्राइज 2व कहले बहुत जादा आम острोब आ teaspoons सकते आ इइसका प्राइज डर्प ऐल्न अब बहुत है इसको प्राइज आना वह बहुत कम है इस में आपको देख सकते है यह वाइरलस वाइर्ड है वाइरलस नहीं है इसके अंदर आप्टिकल चैंसरी भी लगा हुआ है एक जार हर्टर पॉलिंग रेट है इसका और 48,000 डीपे है इसकी और एक जो केबल है वह वह भी ब्रेडड केबल है और यूस भी है वह भी गोल्ड प्लेट ड़ है तो बहुत यहचा माउस है अभी यह आपको बहुत ही सस्ते में मिल रहा है आप चाहें तो अभी इसको ले सकते हैं यह भी जो इंडियन फेस्टवेल सीजन चल रहा है उसमें आपको यह सस्ता मेड़ा है और ऊपर से आपको 75 रुपेज का आपको यहां पर गिस्ट भी मिलेगा अगर आप यूप यहां पे से पैम्ट करेंगे आक्ट आपको कैस्वेक मिलेगा मैंने यह उडर कर दिया है आपको मैं दिखा देता देख सकते हैं हैं आपुछा फिसंसस सब्सक्राइब करा है तो है मेरे को मतर 524 प्रपे में पड़ा है भाइं है इस प्रुटी मस्त ही इसे अच्छी डील तो मेरे को लगता नहीं है मिलेगी और यह मैंने माउस चेक की है वो इतने अच्छे नहीं है यह आपको बहुत यचा है इसके अंदर आपको पांच बटन भी मिलते हैं दो साइड में हैं दो यह डीपे बाड़ा और एक है सप्रॉर बाड़ा है और दो यह है राइट क्लिक और लेफ्ट क्लिक यह आप देख सकते हैं इसके अलग-अलग मोडल भी आते हैं जी एम अंडर ब्लैक जी एम टू हंडर्ड डवल्यू यह बहुत सारे इसके इसके अंदर आपको यह देख सकते हो बारह सो चोबीस और बत्ती सो और फोटी एट डबल जीरो यह आप इसमें डीपे आप चेंज कर सकते हो तो डीपे भी बहुत अच्छा है गेमिंग के लिए बैस्ट है यह माउस यह देखो डिजाइन भी कितना मसत है इसका स्क्रॉल डेखो इसमें भी डिजैन है और आर जीवी है इसमें आपको पांच डॉड नीचे आपको इसके बैक साइड में डीपे चेंज करने का बटन भी है यह आप यहां ते शकते हैं इसे आप इसके RGB चेंज कर सकते हो और इसका एक software भी है जिसे आप इसके RGB में चेंज कर सकते हो इसके rating भी बहुत अच्छी है 4.2 out of 5 बड़ी हमाउस है आप इसे ले सकते हो